बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत मज़ेदार सी और डिलीशियस किस्म की बिरयानी रेडी करने जा रहे हैं। बिरयानी तो हर एक की मनपसंद डिश होती है, छोटे भी बहुत शौक़ से खाते हैं, बड़े भी बहुत शौक़ से खाते हैं। हर घर में ही बहुत ही शौक़ से मज़े से खाई जाने वाली लेयर्ड वाली यानी कि तहों वाली chicken biryani कैसे रेडी होगी इंशाल्लाह मैं आज आपसे शेयर करूंगी। लेकिन मज़ेदार सी रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो बस बिरयानी के साथ जो रायता बनता है ना, सिंपल सा रायता, उसकी भी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो आइए बस सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। चिकन को मैरिनेट करने का फ़ायदा ये होगा कि चिकन की बोटियाँ फीकी फीकी सी नहीं लगेंगी। हाफ़ के जी चिकन ले लिया है मैंने, विद बोन ले लिया है। इसको मैंने धो के तो अब शिफ्ट कर दिया है बाउल के अंदर। इसके अंदर दो टीस्पून शामिल कर देते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून शामिल कर देते हैं सुर्ख मिर्च पाउडर और वन बाई फोर टी स्पून शामिल कर देते हैं हल्दी पाउडर। इसके बाद व्यूअर्स हम शामिल कर देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना भी रखना चाहते हैं रख दें। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून शामिल कर दिया। एक अदद लीमू है, इसको भी कट करके इसका रस इसके अंदर शामिल कर देते हैं। एक अच्छा सा टेक्सचर आ जाएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आ जाएगा चिकन के अंदर। एक टीस्पून शामिल कर दिया है खुश्क धनिया पाउडर और एक टीस्पून ही शामिल कर दिया है ज़ीरा पाउडर। ये दोनों ही चीज़ें रोस्टेड हैं व्यूवर्स, ये दोनों चीज़ें रोस्ट करके यूज़ किया करें, बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है जो भी डिश आप बनाते हैं उसके अंदर। तो बस इसको मैरिनेट करके तीस मिनट के लिए रख लेते हैं कवर करके, और इस दौरान हम अपना अगला प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। एक बर्तन ले लिया, इसको रख दिया है हमने चूल्हे के ऊपर और हाफ़ कप ऑयल इसके अंदर शामिल कर दिया। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के प्याज कट करके शामिल कर देते हैं और इनको गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेंगे। इंशाल्लाह चार से पाँच मिनट में मीडियम फ्लेम पे ये गोल्डन से कलर में हो जाएंगे। अब हम इसके अंदर कुछ साबुत मसाले शामिल करने लगे हैं। यहाँ पे मैंने एक टीस्पून भर के ले लिया है ज़ीरा, चार अदद लौंग ले लिए हैं, दो तेज़पात ले लिए हैं, दो सब्ज़ इलायची ले ली हैं, एक टीस्पून मैंने ले लिया है सौंफ और यहाँ पे एक बड़ी इलायची है और तीन से चार छोटे छोटे टुकड़े डाल दिए हैं दालचीनी के। इसको भी हम प्याज के अंदर शामिल करके तीस सेकंड के लिए फ्राई कर लेते हैं। तो व्यूअर्स तीस सेकंड गुजर चुके हैं। अब हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं चिकन। चिकन को भी हमने प्याज के अंदर भून लेना है तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए।
ताकि व्यूअर्स चिकन के अंदर जितना भी पानी है, मॉइस्चर है, वो सारा ख़त्म हो जाए, ड्राई हो जाए और साथ ही चिकन के अंदर एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। तो बस चिकन को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं टोमेटो पेस्ट। पेस्ट किस तरह बनती है, बहुत ही आसान तरीका है। इसके छिलके उतार के इसको ब्लेंड कर लें और थोड़ा सा केचप इसके अंदर शामिल कर दें, पेस्ट तैयार हो जाएगी। तो बस उसको भी मैंने इसके अंदर शामिल करके मिक्स कर लिया है और एक से दो मिनट के लिए फ्राई भी कर लिया। अब हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं पानी। व्यूअर्स एक कप पानी मैंने उसी ब्लेंडर जग में डाल दिया था जिसके अंदर मैंने टमाटर को पीसा था, यानी कि ग्राइंड कर लिया था। तो उसी जग को साफ़ करते हुए वो पानी मैंने शामिल कर दिया है चिकन के अंदर। बस इसको कवर करके कुक कर लेते हैं पाँच से छः मिनट के लिए और जब तक ये कुक होता है हम अपना अगला स्टेप कर लेते हैं। यहाँ पे व्यूअर्स एक बाउल में मैंने चार टेबल स्पून ले लिया है दही और व्यूअर्स इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया है एक टीस्पून जर्दा रंग, जिसको येलो फूड कलर भी बोलते हैं, और केवड़ा एसेंस जो कि बहुत ज़्यादा खुशबूदार बना देगा बिरयानी को। हाफ़ टी स्पून मैंने ये भी शामिल कर दिया। इन तीनों ही चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इतना मिक्स करेंगे कि जिससे ये दही भी थोड़ा सा थिन पतला हो जाए और इसकी गुठलियाँ भी ख़त्म हो जाएँ। तो बस ये काम हमने कर लिया। इसको रख देते हैं एक साइड पे। यहाँ पे तकरीबन पाँच से छः मिनट गुजर चुके हैं। चेक कर लेते हैं चिकन की क्या कंडीशन है और यहाँ पे बस चिकन तकरीबन गलने को है। नाइन्टी परसेंट तक इंशाल्लाह ये कुक करेंगे। बाकी जो टेन परसेंट है जब हम इसको दम पे रखेंगे तो ये कुक हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं चेक कर रही हूँ चिकन को, ये तकरीबन नाइन्टी परसेंट तक तो गल चुका है। तो आइए व्यूअर्स एक स्टेप और कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक टमाटर ले लिया जिसको स्लाइसिस में कट कर लिया है। तीन अदद आलू बुखारा ले लिए हैं, दो हरी मिर्चें हैं जिनको कट कर लिया है और ले लिया है थोड़ा सा पुदीना। इसके ऊपर हम थोड़ा सा जायफल जावित्री का पाउडर शामिल करेंगे, तकरीबन हाफ़ टी स्पून। इससे बहुत ही ज़्यादा खुशबू अच्छी आ जाएगी बिरयानी के अंदर। और इसी तरह एक टीस्पून शामिल कर देंगे गरम मसाला पाउडर। इन सारी ही चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे व्यूअर्स मैंने सारी चीज़ें मिक्स कर ली हैं। इसको शामिल कर देते हैं इसी चिकन के अंदर जिसको हमने अभी अभी तैयार कर लिया है, रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं। इनको बस मिक्स ही करना है, बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है क्योंकि हमें इनका फ्रेश फ्लेवर चाहिए। तो फ्रेश फ्लेवर हासिल करने के लिए ज़्यादा भूनेंगे नहीं। बस ये चिकन हमारा रेडी है। ग्रेवी भी आप चेक कर लें कि कितनी कम रह गई है। चिकन रख देते हैं एक साइड पे और हम अपना अगला स्टेप कर लेते हैं। इसमें हमने चावलों को बॉयल करना है। चावल बॉयल करने के लिए एक बर्तन मैंने रख दिया है फ्लेम के ऊपर और हाफ़ के जी यानी कि आधा किलो मैंने चावल लिए हैं। तो इसके अंदर डेढ़ लीटर आपने पानी डालना है, यानी वह जितने चावल हैं उससे तीन गुना पानी ज़्यादा डालेंगे तो चावल अच्छे बॉयल हो जाएंगे। पानी बॉयल होने को ही है। इसके अंदर दो टीस्पून भर के शामिल कर देते हैं नमक और यहाँ पे थोड़े से पुदीना के पत्ते शामिल कर देते हैं। एक टीस्पून शामिल कर देते हैं सिरका, जिससे चावल बिल्कुल भी खिले खिले बनेंगे और ख़राब नहीं होंगे। यहाँ पे आधा किलो चावल जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया मेरे पास हैं, बासमती चावल ले लिए हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल हैं आप यूज़ कर सकते हैं। इसको आधा घंटा पहले मैंने भिगो के रख लिया था, पहले धोना भी है उसके बाद भिगोना है। अब हमने उन चावलों को भी शामिल कर दिया और दो टेबल स्पून इसके अंदर शामिल कर दिया ऑयल। ऑयल भी चावलों को जुड़ने नहीं देता और खिले खिले से रहते हैं। बस इन सारी ही चीज़ों को मिक्स करके जस्ट पाँच मिनट के लिए हम पकाएंगे हाई फ्लेम पे।
जी हाँ व्यूअर्स, बस पाँच मिनट के लिए ही आपने पकाना है। टाइम को ज़रूर देख लीजिएगा। इससे क्या होगा कि चावल ना ही ज़्यादा गल जाएंगे और ना ही ज़्यादा कच्चे रह जाएंगे, क्योंकि व्यूअर्स अक्सर ही शिकायत रहती है बिरयानी बनाते हुए या तो चावल बहुत ज़्यादा गल जाते हैं या बहुत ही ज़्यादा कच्चे रह जाते हैं। अगर आप मेरे इस टाइम को फॉलो करते हुए चावल बॉयल करेंगे तो इंशाल्लाह ना तो ये कच्चे रहेंगे ना ही बहुत ज़्यादा गलेंगे। तो आइए व्यूअर्स, अब बर्तन में, जिस बर्तन में हमने चावलों को बॉयल किया है उसके अंदर हम लगा देते हैं तय। थोड़ा सा ऑयल शामिल कर दीजिएगा पहले बर्तन के अंदर। एक लेयर लगा देंगे हम चावलों की। चावलों की लेयर लगाने के बाद उसको फैला देंगे और उसके बाद एक लेयर लगा देंगे चिकन की। सिंपल तरीका है, जैसे हम लेयर्स लगाते हैं यानी कि तहें लगाते हैं उस तरह तहें लगाते जाएंगे। यहाँ पे हमने जो मिक्सचर रेडी किया था ना दही का, इसके अंदर केवड़ा एसेंस डाला था और फूड कलर डाला था, वो मिक्सचर थोड़ा थोड़ा सा करके इसके अंदर शामिल करेंगे। और अब हम लगा देंगे तह एक चिकन की। चिकन की तह लगाने के बाद फिर से वही तह लग जाएगी चावलों की और वही मिक्सचर दोबारा से ऐड कर देंगे। ये व्यूअर्स हम प्रोसेस रिपीट करेंगे तकरीबन तीन मरतबा, यानी कि तीन तहें मैंने लगाई हैं यहाँ पे। तो बस अब क्या करना है, थोड़े से इसके ऊपर पुदीना के पत्ते डाल देते हैं और इसको कवर करके दम पे लगा देते हैं तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए। और याद रहे व्यूअर्स कि आपने ढक्कन को कवर कर देना है कपड़े से ताकि स्टीम अच्छे तरीके से बने और अंदर ही रहे, और एक हैवी चीज़ इसके ऊपर रख दें। तो चलिए बस वो तो दम पे लगा दिए चावल हमने, काम तो हमारा ख़त्म है। अब फटाफट से मज़ेदार सा रायता रेडी कर लेते हैं। instant raita कैसे रेडी होता है चलिए देखते हैं। थोड़ी सी दही ले ली, इसके अंदर नमक डाल दें, थोड़ी सी सुर्ख मिर्च डाल दें और थोड़ा सा ज़ीरा डाल दें। अब यहाँ पे मेरे पास है खीरा, प्याज, यहाँ पे मैंने हरी मिर्च काट ली है और यहाँ पे थोड़ा सा पुदीना भी कट कर लिया है। सारी चीज़ें इसके अंदर शामिल कर दें और मिक्स कर लें। तो बस मज़ेदार सा रायता तो रेडी है। बिरयानी के साथ तो बहुत ही ज़्यादा लजीज बनेगा। और व्यूअर्स एक बात यहाँ पे ख्याल रखिएगा, अगर बिरयानी में नमक तेज़ है तो रायता के अंदर नमक मत डालिएगा, बैलेंस हो जाएगा। और अगर आपने बिरयानी में नमक थोड़ा सा कम रखा है यानी कि फीकी फीकी सी लग रही है तो रायता में नमक थोड़ा सा ज़्यादा कर दीजिएगा तो भी बैलेंस हो जाएगा। तो देखिए बस तकरीबन बीस मिनट गुजर चुके हैं और हम चेक कर लेते हैं बिरयानी को, बिरयानी की क्या कंडीशन है। तेज़ धार वाला आपने चम्मच इस्तेमाल करना है और साइड से स्पून को करना है स्टर, यानी कि स्पून को आपने साइड से ही घुमाना है, दरमियान से मत घुमा दीजिएगा। इस तरह क्या होगा कि चावल टूटने लगेंगे और मोटा भी चम्मच आपने यूज़ नहीं करना। तो बस मज़ेदार सी, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेम्पटिंग और कितने प्यारे से इसके कलर बन चुके हैं। एक मज़ेदार सी लेयर्ड वाली यानी कि तहों वाली और बिल्कुल सिंपल सी बिरयानी हमने रेडी कर ली है। आपको इंशाल्लाह बेहद पसंद आएगी। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे बता भी दीजिएगा कि जब आपने मेरे तरीक़ा से बिरयानी बनाई तो कैसी बनी। इंशाल्लाह बेहद मज़ेदार बनेगी और आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बस वक्त आया है इसको सर्व करने का। सर्व करें इसको रायता के साथ और ख़ूब इंजॉय कीजिए। उम्मीद है व्यूअर्स आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। इसके साथ ही इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाज़िर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।